Trading habit 39 world most powerful stock market trading rules by Steve Burns and Holly Burns. इस किताब में हम पार्ट थ्री को कवर करेंगे, जो इस किताब का लास्ट पार्ट है। अट्ठाईसवां, घाटे का मैनेजमेंट करें और प्रॉफिट को चलने दें। आपके सभी ट्रेड चार तरीकों में से एक में समाप्त होने चाहिए, या फिर एक छोटी सी जीत, एक बड़ी जीत, या फिर एक छोटी सी हार, या फिर ब्रेक इवन। आपको कभी भी बड़ा नुकसान नहीं उठाना चाहिए। यदि आप बड़े नुकसान से छुटकारा पा सकते हैं तो आपके पास आने वाले वर्षों के लिए प्रॉफिटेबल होने का एक बड़ा मौका है। ट्रेडरों ने अभी शुरुआत की है कि अक्सर पता चलता है कि बड़े नुकसान ऐसी चीज़ है जो उनके पूरे लॉन्ग टर्म रिटर्न्स को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। यदि उन सभी कुछ बड़े नुकसानों को हटा दिया जाता है तो उनका रिटर्न नाटकीय रूप से बढ़ जाएगा। अपने ट्रेडिंग रिटर्न में सुधार करने का सबसे तेज़ तरीका कुछ बड़े नुकसानों को तुरंत रोकना है, जो आपको हफ्तों और कभी-कभी ट्रेडिंग प्रॉफिट जीतने के महीने को वापस देने के लिए मजबूर करते हैं। प्रत्येक ट्रेड पर स्टॉप लॉस का उपयोग एक ऐसी चीज़ है जो आपको भारी नुकसान होने से रोक सकती है। स्टॉप लॉस बीमा की वह लागत है जिसका पे करना आप बाजार के बड़े रुझान के गलत पक्ष में फंसने से बचने के लिए करते हैं। किसी ट्रेड में एंट्री करने से पहले यह जानने की आदत डालें कि आपका स्टॉप लॉस कहाँ होगा। छोटे स्टॉप लॉस प्रॉफिटेबल ट्रेड का अनुभव करने के लिए प्राथमिक तरीकों में से एक है। उनतीसवां, the key to long term survival and prosperity has a lot of do with the money management techniques. तो इसे लिखा है एड सेकोटा ने। मतलब कि लॉन्ग टर्म में सर्वाइवल होने के लिए जो आपकी मान्यता है वो है मनी मैनेजमेंट टेक्निक, जिसे आपको सिस्टम बताएगा। यह सिचुएशन का आकार नहीं है, यह पोजीशन साइजिंग का आकार नहीं है, ना ही एंट्री ना ही एग्जिट की चमक, जो अंततः एक ट्रेडर को लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट बनाता है। एक समय में कुल रिस्क रिवार्ड है और एक खोने की लकीर के दौरान टाइम होने के रिस्क को कैसे मैनेज डिसाइड करना है। आपकी मनी मैनेजमेंट सिस्टम के पैरामीटर कितने अच्छे हैं, इसका जवाब देने का सबसे तेज़ और आसान तरीका यह पता लगाना है कि आपके पास कितने खोने वाले ट्रेड हैं और आप जीवित रह सकते हैं। आपकी जीत का रेशियो चाहे प्रतिशत कितना भी क्यों हो, वास्तविकता अपेक्षा से अधिक दर्दनाक हो सकती है।
पूंजी में 50% की गिरावट से उबरना मुश्किल है, क्योंकि इसे वापस पाने के लिए आपको अब 100% रिटर्न की आवश्यकता होगी। यदि आप 10% लॉस करते हैं तो इसे पाने के लिए 11% की आवश्यकता होगी। यदि आप 20% लॉस करते हैं तो इसे पाने के लिए 25% रिटर्न की आवश्यकता होगी। तो एक मनी मैनेजमेंट सिस्टम होने से जो लगातार आपकी पूंजी को बड़े नुकसान के रिस्क के लिए उजागर करती है, आपकी पिछली जीत की लकीरों की परवाह किए बिना उस पॉइंट पर आपके साथ पकड़ लेगी। तीसवां point, be discipline in risk management and flexibly flexible market behaviour. आपको रिस्क मैनेजमेंट के प्रति अनुशासित होना है और मार्केट के बदलते वातावरण के प्रति भी आपको फ्लेक्सिबल रहना है। ट्रेडिंग प्राइस एक्शन कार्रवाई के लिए ओपन माइंडेड और जो हो रहा है उसमें समायोजन करने के लिए फ्लेक्सिबिलिटी की आवश्यकता होती है, लचीलेपन की आवश्यकता होती है। रिस्क मैनेजमेंट किसी भी विचलन के लिए जो आप करने की योजना बनाई है उसे करने का एक सशक्त डिसिप्लिन है। एक बार जब आपका स्टॉप लॉस शुरू हो जाने पर उसमें बहस ना करें, सौदेबाजी या उम्मीद करने की आदत विकसित करें। ट्रेडिंग से बाहर निकलें क्योंकि आपका लॉन्ग टर्म जो प्रॉफिट है इसी पर निर्भर करता है। इसके लिए आप R S I thirty two hundred moving average के नीचे कोई भी बंद होता है तो एक स्टॉप लॉस में बुल और बियर मार्केट का अच्छा संकेत देता है। तीसवां इकतीसवां पॉइंट है, position sizing can be correlated to the quality of the trade setup. जी हाँ दोस्तों, पोजीशन साइजिंग का बहुत बड़ा रोल अदा करता है कि आपका ट्रेड सेटअप कौन से क्वालिटी का है। जैसे प्राइस अगर 200 मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेता है तो वहाँ पर आपको ज़्यादा पोजीशन साइजिंग यानी ज़्यादा क्वांटिटी भरना है। यदि प्राइस 50 मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेता है तो कम क्वांटिटी भरना है, तो अगर 20 पर लेता है तो इस तरीके से आपका ट्रेड सेटअप के आधार पर आपका पोजीशन साइजिंग बहुत बड़ा रोल अदा करता है। तो सबसे पहले आप आपने अपने सबसे अच्छे ट्रेडों को अपना सबसे अच्छा ट्रेड बनाने की आदत डालें। आपके हारने वाले को ट्रेड को सबसे छोटा रखें। इस रणनीति में महारत हासिल करने से आपके प्रदर्शन में एक नाटकीय रूप से सुधार होगा। बत्तीसवां पॉइंट, किसी भी एक ट्रेड पर अपनी कुल कैपिटल वन परसेंट से अधिक का रिस्क ना लगाएँ। एक प्रतिशत का नियम कुछ ऐसा है जिसे समझने के लिए नए ट्रेडर स्ट्रगल करते हैं, लेकिन यह एक्टिव ट्रेडर की सबसे इम्पोर्टेंट गतिशीलता में से एक पर एक है। एक परसेंट का नियम केवल आपके ट्रेडिंग कैपिटल के साथ ट्रेड करना नहीं है। इसका मतलब यह नहीं है कि आप जिस स्टॉक का ट्रेड कर रहे हैं उसका केवल वन परसेंट रिस्क में डाल दें।
यदि आप एक लाख कैपिटल के साथ ट्रेडिंग करते हैं तो कोई भी खोने वाला ट्रेड कभी भी वन थाउजेंड से अधिक नहीं होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि यदि आप एक लाख कैपिटल के साथ कोई शेयर 500 क्वांटिटी का शेयर खरीदते हैं तो आपको इस ट्रेड पर दो रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, क्योंकि यदि कोई स्टॉक दो रुपये गिरता है तो आपके पास 500 क्वांटिटी है तो आपको दो रुपये का स्टॉप है तो आप एक हज़ार रुपये खो सकते हैं। तो यही एक परसेंट का नियम लागू होता है। तैंतीसवां पॉइंट, पहले सही स्टॉप लॉस स्तर को खोजें जो आपको दिखाएगा कि आप किसी ट्रेड के बारे में गलत हैं, फिर उस प्राइस स्तर के आधार पर अपनी पोजीशन साइजिंग का आकार डिसाइड करें। यदि आप एप्पल के 500 शेयर एक सौ बीस रुपये पर डॉलर पर खरीदते हैं और प्रमुख सपोर्ट स्तर पर एक सौ अट्ठारह डॉलर पर दो सौ रुपये का मूविंग दो टू हंड्रेड का मूविंग एवरेज है तो उसे एक परसेंट का नियम समझ में आता है। इस नियम का इस्तेमाल केवल स्टॉप लॉस रखने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। आपको पहले सपोर्ट और रेजिस्टेंस का प्राइस स्तर मिलना चाहिए जो कि आपके ट्रेडिंग के काम करने जा रहा है, और फिर वन परसेंट नियम के आधार पर पोजीशन साइजिंग का आकार यानी कि क्वांटिटी होना चाहिए। यदि आपका स्टॉप लॉस मौजूदा एप्पल प्राइस के तहत पाँच होना चाहिए पिछले उदाहरण के बजाय 200 दिन का मूविंग एवरेज के करीब, तो आप एक एप्पल के लेवल को 120 डॉलर पर रख सकते हैं। आप वन परसेंट के नियम के साथ अपने बर्बाद होने के कैलकुलेशन रिस्क को यथासंभव और जीरो के करीब लाएंगे। आपको स्टॉप लॉस को मूविंग एवरेज से थोड़ा नीचे सेट करना चाहिए, जिसे जैसे वन परसेंट नीचे या फिर दिन के अंत के रूप में स्टॉप लॉस को अपने फेवर में उलटने से पहले ट्रिगर होने से बचाने के लिए सेट करना चाहिए। समय से पहले बंद होने से बचने के लिए स्पष्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस से थोड़ा अधिक स्टॉप लॉस सेट करने की आदत डालें। उसी जगह पर स्टॉप लॉस ना लगाएं। सपोर्ट रेजिस्टेंस से थोड़ा ऊपर या थोड़ा नीचे का आदत डालें, केवल तभी जब आप निश्चित रूप से गलत हो। यहाँ तक कि दिन के अंत के साथ अगर मैं किसी भी समय इंट्राडे में कुल ट्रेडिंग कैपिटल में वन परसेंट से अधिक नीचे हूँ तो मैं कदम उठाता हूँ और अपना नुकसान उठाता हूँ। वर्तमान वॉलेटाइल के आधार पर मेरी पोजीशन साइजिंग के आकार और स्टॉप लॉस का स्तर भी अलग है। मतलब कि मार्केट अगर ज़्यादा वॉलेटाइल है तो उसके आधार पर आपका स्टॉप लॉस भी होना चाहिए और आपका पोजीशन साइजिंग भी होना चाहिए। चौंतीसवां पॉइंट, अपने सबसे बुरे दिन में आपकी कुल ट्रेडिंग पूंजी का तीन परसेंट से अधिक ना कभी ना खोएं।
एग्जाम्पल के लिए, यदि आपके कैपिटल वन लाख रुपया है तो पूरा कैपिटल में आपको उस दिन पूरे दिन भर में तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा का रिस्क नहीं लेना है, ये लेखक का कहना है। वर्तमान में आप जिस प्रकार के बाजार में ट्रेडिंग कर रहे हैं उसे समझने में आपकी सहायता करने के लिए हारने वाली लकीर या जीतने वाली लकीर का एनालिसिस करें। अपने वर्तमान अवसर को अधिकतम करने के लिए या फिर अधिकतम नुकसान के लिए अपनी क्षमता को कम करने के लिए अपनी पोजीशन साइजिंग का आकार और कुल रिस्क रिवार्ड को डिफाइन करें। हारते समय जब आपका आक्रामक और जीतते समय अधिक आक्रामक होने की आदत डालें। हारते समय कम आक्रामक और जीतते समय अधिक आक्रामक होने का आदत डालें। बाजार आपको बताता है कि आप कब गलत हैं और कब सही हैं। छत्तीसवां पॉइंट, लूज़र एवरेज लूज़र्स। एक ट्रेडर के लिए यह घातक आदत है कि जब वे पहले से ही गलत साबित हो जाते हैं तो वे एक हारे हुए ट्रेड पर एवरेज करने की कोशिश करते हैं। एक रैली के साथ इस व्यवहार के लिए रिवार्ड होने से बस बुरी आदत मजबूत होगी और एक ऐसा समय आएगा जब यह कभी भी ठीक नहीं होगा और खाता नष्ट हो जाएगा। खोने वाले ट्रेड में जोड़ना एक ट्रेंड से लड़ रहा है। जब आप गलत हैं तो इसे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और कैपिटल को बांधना है जिसका उपयोग अच्छे ट्रेड पर पैसा बनाने के लिए किया जा सकता है। खोने वाले ट्रेड में कभी भी शामिल न होने, एक्सपीरियंस से सीखने और अगले ट्रेड पर आगे बढ़ने की आदत डालें। सैंतीसवां पॉइंट, कभी भी नंबर के बेस पर इम्पोर्टेंट अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट को कैलकुलेशन रूप से महत्वपूर्ण वास्तविक लॉस में बदलने की अनुमति न दें। एक बार जब आपके पास एक बड़ा जीतने वाला ट्रेड होता है तो प्रॉफिट के लिए पिछले स्टॉप लॉस या फिर प्राइस टारगेट के उपयोग के साथ एक प्रॉफिटेबल ट्रेड में रहने की आवश्यकता होती है। प्रॉफिट के साथ बाहर निकलने का एकमात्र तरीका एक एग्जिट स्ट्रेटजी है जो आपको उस पैसे को लॉक करने में सक्षम बनाता है जबकि यह अभी भी टेबल पर है। कई ट्रेडर एंट्री पर ध्यान देते हैं, लेकिन पैसा केवल बाहर निकलने पर, एग्जिट होने पर ही बनता है। एक जीतने वाला ट्रेड के साथ मुनाफे में लॉक करने की योजना बनाने की आदत डालें और कभी भी बड़े जीतने वाले ट्रेड को उलटने और हारने वाले ट्रेड में बदलने की अनुमति न दें। अड़तीसवां पॉइंट, वॉलेटाइल के नेचर को समझें और उतार चढ़ाव के कारण बढ़े हुए रिस्क के लिए अपनी पोजीशन साइजिंग के आकार को समायोजित करें। पिछले दस दिनों में अपने स्टॉक या इंडेक्स की ट्रेडिंग रेंज और उसके अनुसार सिचुएशन के आकार यानी कि पोजीशन साइजिंग के आकार को जानें। आपको विनाशकारी नुकसान से बचने के लिए ट्रेडिंग रेंज में 50 परसेंट की वृद्धि को संभालने में सक्षम होना चाहिए। सबसे खराब स्थिति के लिए पोजीशन साइजिंग के आकार को देने की आदत डालें, ना कि सर्वोत्तम पोजीशन साइजिंग या फिर यथासंभव के लिए। हमेशा रिस्क का मैनेज करें और वॉलेटाइल बाज़ारों का सामना करने पर जल्दी से क्लोजिंग करने के लिए तैयार रहें।
लास्ट पॉइंट थर्टी नाइन, अपने स्टॉप लॉस को शोर की सीमा से बाहर रखें ताकि आप गलत होने पर बंद हो जाएं। अपने स्टॉप लॉस के लिए प्राइस स्तर का पता लगाएं जिसकी कभी भी हिट होने की संभावना नहीं है, इसलिए आपके पास अपने ट्रेड से प्रॉफिटेबल रूप से बाहर निकलने का समय है। एक बार जब आप जानते हैं कि वह स्तर कहाँ है तो आप अपने ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं जब वह निकट स्तर हो। पोजीशन साइजिंग का आकार सही ढंग से हो और इसलिए सबसे खराब स्थिति एक छोटा नुकसान है। कई ट्रेडर एंट्री करने के लिए हाई रिस्क रिवार्ड रेशियो की तलाश करते हैं, लेकिन यदि आपका स्टॉप लॉस कम संभावना वाला और एग्जिट प्लान है तो आपके पास संभावित रूप से बढ़िया ट्रेड है, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा और एक विनिंग एटीट्यूड में चला जाएगा। कम संभावना वाला स्टॉप लॉस को खोजने की आदत डालें जितना कि हाई संभावना वाले सेटअप। ये था दोस्तों इस किताब का पार्ट थ्री, जो इस किताब को अंत लेकर आ जाती है। इसके बाद इस किताब का हम कोई इसी लेखक का कोई दूसरा किताब को ऑडियो समरी लेकर आएंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद।